वाम चाहिब जिए करती को ऑघ्षर न करते हैं लेक्टर इमारट 25 और ऑज के लेक्षर में हमने लीगल रिक्वायर्मेंट का चप्टिर कंक्लूट करना है हमने कशわか्तों कंसेबस को तक्रीवान कम्लीट hilj करने हैं जो जिन कंसर्ट की बार-बार टेस्टिंग करता है वो हमने कल डिसकस कर लिए थे और इसके बाद आपको होम साइडमेंट दी थी आज पहले होम साइडमेंट डिसकस कर लेते हैं फिर उसके बाद यह चोटे से कंसेप्स हैं इनको कवर कर लेंगे सबसे पहले मुझे करेंगे बताएए वाल्यूम वाल्यूम वाल्यूमन की होम साइडमेंट दी थी आपको और आपके साथ मैंने रिकॉर्डिंग भी शेयर कर ली थी चलिए इसमें वाल्यूम वान में कोई असाइडमेंट में जो आपको क्वेशन दिये गे थे इसमें कोई प्रॉब्लम है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है कोई नों की प्रॉब्लम होनी चाहिए वहीं कंसेप्ट जो हमने क्लास में डिसकस हिए थे जाहरे कंसेप्ट तो वहीं होंगे लेकिन क्वेस्टन की इंफर्मेशन वह चेंज करता रहता है वालियम टू में से कोई प्रॉब्लम नहीं है एक मिन्ट है यह वन बैवन क्वेस्टन नम्बर थ्री थ्री में कोई इशू क्वेस्टन थ्री में बीपार्ट के रहे हैं जैन एंड कंपनी ए फिर्म ऑफ चार्ड़ेट कांट है सीब लेन अफ़र फार्पार्पांट में एडि इसके डारेट शेयर सान नहीं है उस कम्पनी में जिसका ऑडिंटर हैंट इनलिए फार्फ में फॉर इंवस्टने के अब यहां पर का डाय। ड्रीक्ट होल्डिंग नहीं लेकिन आपने डरोफ बिजनिस महें में पढ़ा है तो उसम्यांपको को और्ष्ट होगा partnership property जिसमें ये सीखा था हमने के जो property partnership की है उसके उपर हर partner का हाग है वो हर partner की ownership में है उसके उपर हर partner का हाग है तो इसे लिए एक partner एक firm है उसके partner की client में direct shareholding नहीं है लेकिन partnership की shareholding है यानि किसी दूसरी partnership की जो जिन्होंने audit करना है उस partnership की shareholding आदा और तूब डूसरी की तो लेकिन चूबक वह पार्टनर उसे दूसरी फर्म में भी पार्टन रहा है तो की शेर होल्डिंग का मतलब पार्टनर की शेर होल्डिंग जैसे अगर हम ईसको अपनी डियाग्राइम के जरीए से थोड़ा सा मुझें लग रहा है कि अगराम के जरी से कवर करें यह और यह फर्म थेक्षा और यह क्लाइंट क्लाइंट कंपनी अब बेसीकली डिरेक्टली तो इंट्रस नहीं है लेकिन यह एक दूसरी फर्म पार्टनर्शिप फर्म है प्योर इंवेस्टमेंट प्योर इं कि तो इन समझी जाएग से एकनडिशन पार्टनर्शिप होना है जो पूरी करना लाज़मी होता है at time of appointment disclose करना भी लाजमी है और within 90 days dispose करना भी लाजमी है sometime case study में वो एक requirement के बारे में नहीं बताता कि at time of appointment disclose किया गया के नहीं तो अगर वो इसके बारे में silent है तो आप assume कर सकते हैं कि उसने at time of appointment disclose किया होगा और आपने फिर within 90 days उसको dispose करने की बात करने है ठीक है कुछ question में उसने यह तो बताया कि share holding है पार्टनर की यह नहीं बताया कि time of appointment disclose किया के नहीं किया तो हम क्या assume करेंगे disclose किया थीक है जब कोई मसला नहीं है तो इसका मतलब है ठीक है ठीक लियर फॉर में कोई प्रॉब्लम फॉर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है इसक्स में क्यों प्रॉब्लम अब इसी डी भी रहा गया को डी भी बोलते भाई वकार इसे पार्ट कमेंट और नीच हो था following independent situation with reference to applicable rules and regulation अच्छा यह applicable rules and regulation के जो words है ना यह clear नहीं कर रहे होंगे आपको यह कंदी एक्सक्रेम टाबी का अंसर करना है के code of ethics के मताबे ठीक है तो इसका answer मैं आपको code of ethics में जाके दूँगा कि यह rules and regulation का असल में मतलब क्या है यहां पर चुके legal requirements में question है तो इसका मतलब है law के मताबी कि हमने इसको solve करना है वकार इसे पार्टर सुहेलेंड कंपनी चार्डेट कंड़ को अर्डा आटर ऑफ सीम निमिटेड फार यह 2011 आकिब हुआ यह पार्टनर ऑफ वकार इन 2008 इन फूड बिजनिस हैस रिसेंटी बीन अपाइंट इस डिरेक होने जा रह pierwszy उसके लिए कोई problem नहीं ही है यहां पे देखिए कि जो आकिब है वो पार्टनर चाहें पास्त में रहा हो लेकिन अब रॉटन का डरेक्टर速ance भादने के लिए कोई डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है even अगर वो फॉर्म का पार्टनर रहना वह आज करके कल को क्लाइट्टर बनता है तो इसमें कोई परप्लम नहीं है आज करके बात करें सिर्फ लीगल के मताबिक मेरे बाइब करें क्योंकि हमने लीगल रिक्वाइर्मेंट का टॉपिक जब एथिक्स पढ़ेंगे उसके मताबिक भी डिसकस कर लेंगे अभी एक कंसर्ट मैंने आपको समझाए नियुसके मताबिक कैसे कर सकते हैं तो जो ला क्या कहता है कि आडिटर पाइंट होन कमाल हुइस पार्टनर इन एसी हैंड फाइव थाउजन शेर इन जी एल विदिन थर्टी देज ऑफ एकसेप्टनस ही गिफ्टी दाशेर तो ही संद कामरान हुइस ए मैनेजर इन एसी अच्छा पहली चीज तो यह देखिए उसने विदिन थर्ट अपाइटमेंट के तीस द मैनेजर है क्लियरली नहीं बताया क्लियरली नहीं बताया लेकिन जो मैनेजर का वर्ड है को इसे मैनेजर इन एसी इसे हमें लग रहा है कि यह मैजर होगा यह मैजर हो लेकिन बेहतर यही है कि आप इफ करके दोनों कंडिशन को शेर कर रहें या अगर आपने एक डैड ही इस मेजर और बता दीजे के डिस्पोजल वैलिड हो गई है डिस्पोजल वैलिड हो गई है कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन ज्यादा बेहतर यह और मार्क्स भी शायदा है तो ज्यादा बेहतर यह है कि आप दूनों पॉसिबिल्टिस को डिस्कॉस करें जी बी में 6B में कोई प्रॉब्लम है अगर यह माइनर होता तो फिर इसका मतलब यह है कि डिस्पोजल वैलिड नहीं है अभी भी उन्होंने विदिन 90 डेज इसको डिस्पोज करना है विदिन 90 डेज़ ऑफ पाइंट में आंसर में यह नहीं लिखा हुआ कि पाइंट हो जाए क्योंकि व क्वैसर में देखें ना वह पाइंट हो चुका है ठीक है तो हमने यह लिखना है कि दिस्पोजल वैलिड नहीं है अगर माइनर सन डिस्पोजल वैलिड नहीं है उससे विदिन 90 डेज ऑफ पाइंट्मेंट स्पाउस या माइनर सन के इलावा किसी थर्ड पाइंट को स्पाइब को लाओ में जितने वए लौ के कंसेट्स पढ़े हैं किसी भी कंसेट्ट में उसने हमें यह नहीं कहा के फीस के बारे में कोई इसका इशू नहीं हुआ लीगली फीस की वज़ा से कोई डिस्कौलिफिकेशन राइज नहीं होती लेकिन याद रखें कोड़ ऑच् next six हो गया seven में कोई problem seven का part B हो गया था इसके calculation इसमें है वो भी होगी calculation चलिए इसका जो डिसकेशन वीडियो डिसकेशन वो जरूर आपने देखनी है यह question number seven part B की ठीक है question seven part B discussion वैसे तो सारी discussion आपको सारी case studies की discussion आपको देखनी चाहिए लेकिन खास वर्पी यह question eight कोई problem नहीं है फिर इसके बाद था question 10 10 में भी problem नहीं 11 जी जी 11 का यह जी ठीक है अच्छासर में concept यह है कि law यह कहता है कि अगर आप utility bill pay करना है और वो overdue हो जाए 90 days से तो आप disqualified है यह तो हम सब को पता है अब इसमें बाद वकात ऐसा होता है कि add time of appointment तो 60 दिन हुए है और appointment के बाद 90 days होगे अब क्या होगा पहली चीज़ मुझे बता है अगर appointment के बाद बिल को overdue हुए 60 days हुए है क्या appointment हो सकती है कि नहीं हो सकती है अगर उसने appointment के वक्त कहा कि 60 days हुए है अगले छे महिनों में installment के जरीए payment कर दूँगा अगर appointment को उसने यह agreement किया appointment हो सकती है कि यह agreement करने से उसी वक्त bill 90 days overdue हो गया तो नहीं हुआ ना यहां पर मसला यह नहीं है कि उसने agreement कितने अरसे में पे करने के लिए कि यहां पर प्राप्लम यह आए कि 90 डेज गुजरे के नहीं गुजरे तो उसने चुकर appointment के पूछा कि appointment हो सकती है कि नहीं और at time of appointment 90 days नहीं गुजरे at time of appointment 90 days नहीं गुजरे तो इसलिए appointment हो सकती है कोई प्राप्लम नहीं अप्राप्लम हो सकती है अच्छा यहां पर फिर स्ट्रोंट के जहने में वह क्वेस्टन आता है जो उसने पूछा है नहीं हुआ वह क्वेस्टन क्या आता है कि जब appointment हो जाए उसके बाद 90 days गुजर क् और बिल पुरा पेद ना हुआ हो तो क्या होगा ऑफार्षल पेद किया पार्षल पेद किया पार्षल पेद नहीं किया अभी आउट्ट्संडिंग है तो चाहे Fully आउट्स आउट्संडिंग हो अगर 90 डेज गुजर गए और बिल आउट्सestraregist lumière होते हैं तो अपवे नहीं ह इसके लावा question जी अगर बाद में 90 दिन पूरे हो जाते हैं तो ये casual vacancy में आएगा और casual vacancy को fill करने का rule क्या है directors ने within 30 days इसको fill करना है और अगर directors fill नहीं करते हैं तो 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 एक partner disqualified तो sorry from disqualified तो फिर ये तो होई नहीं सकता के partner qualified तो तो सारी firm qualified ये कहला जा रहें उनको कहने दें ने जी हाँ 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 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है फर्स कीजिए एक firm में 5 partner है एक partner employee था client का a b c d e 5 partner है Mr. D उस client का employee था 1 साल पहले क्या इस firm की appointment हो सकती है नहीं हो सकती क्यों नहीं क्योंकि a d d disqualified सारी firm disqualified अच्छा Mr. A part time b practice करता है याद रखे एक person एक से ज्यादा partnerships में partner हो सकता है थोड़ी देर पहले as individual practice करता है तो क्या individual capacity में Mr. A auditor point हो सकता है उस company का क्या यस हो सकता है क्योंकि individual capacity में उसे कोई problem नहीं है वो disqualification किसकी वज़ा से है D तो जिस जिस जगा पे D होगा ना उसके साथ-साथ disqualification जाएगी लेकिन अगर A, B, C या E में से कोई इस firm से अलाइदा हो जाता है तो फिर उसकी पाइंटमेंट हो सकती है वो परस्टनल capacity में उसकी पाइंटमेंट हो सकती है क्लियर हो गया यह point जी और की question 11 क्लियर है इसका 14 14 में की problem 15 15 में कोई problem नहीं है 18 17 तो भी assignment दी नहीं आपको 17 assignment दी थी यह भी डिसकस करने में है यह स्लेट की अब डिसकस करने के लिए 18 18 नहीं दिया था पहले दिया वा था 18 एक मिनट चलिए इसकी discussion शेयर कर दी गई है आप इसकी discussion को सुन लेजेगा अगर समझा जाए ठीका वरना फिर कल पूछ लिजेगा 18 के 17 में भी करवा देता हूं 19 में कोई problem नहीं है 18 में अगर कोई एकादी problem है तो वह पूछ ले अगर पुरा question डिसकस करना चाहते है तो फिर आप discussion सुनने पर इसके बाद चलिए यह हमारा यह complete होगा अच्छा अब कुछ questions हैं जो मैं आपके साथ discuss करना चाहता हूं ठीक है case study मैंने select किया है क्यूंकि हम सारी की सारी जो हमारे case studies है वो वीडियो लिंक के जरीए से आपके साथ share नहीं कर रहे कुछ case studies share करते हैं और कुछ case studies हम class में practice करते हैं mixer हम लेके चल ले हैं ताकि class में हमारी case studies की practice होती रहे discussion हमारी क्लास में भी चलती रहे बागती जो additional case studies है उनकी discussion अलाइदा से आपको मिलते हैं क्लास में इतना time नहीं होता कि सारे के सारी case studies को हम class में discuss कर सके इसलिए class time को manage करने के लिए कुछ case studies class में discuss की जाती है और कुछ case studies आपको अलाइदा से यूट्यूब के दिरे शेयर की जाते हैं तो अभी कुछ case studies मैंने select की हैं उनको हम discuss करते हैं अब कुछ case studies की discussion हम करते हैं question number five question number five correct comment on each of the following independent situation इन में से हर एक independent situation पे comment करें in respect of appointment of orders with reference to applicable rules and regulation देखें applicable rules and regulation का मतलब क्या है ये clearly उसने नहीं बताया कि company Z के मताबिक आपने answer करना है code of ethics के मताबिक ये पहले पुराने question वो इस तरी के से ड्राफ्ट करता था applicable rules and regulation के साथ लेकिन अब जोसका recent trend आप clearly हमें बताता है के company Z के मताबिक आपने answer करना है या के code of ethics के मताबिक अबी के पर रूजन रापर नहीं किया हुआ हुआ तो हम सब सारी जितनी बी situation के लिए अपर डिसक्रेशन और कमनी जएट के मताबिक ही करेंगे सबसे पहले गावा एंड कंपनी चाड़र चांटर्स हैव रिसीव डे रिक्वेस्ट फार अपाइंट्मेंट्स गई है तो उप्र यह है यह लुए यह जिए यह उपर यही था क्मेंड्स नीच ता फॉलिंग इंडिबैंड ने स्वेश्ट एक कडे लगावा एंड कंपनी maintain their accounts with OBL and are enjoying credit card facilities from them maximum outstanding balance on the credit card facility due from many partners is 899,000 तो मेरा ख्याल है नहीं अगर aggregate करेंगे तो वन मिलियन से एक्सिड हो जाए एग्रिगेट नहीं करना credit card वे अलादा से ही हमने अरे की limit देखनी है तो चुक्छे हर partner की credit card की limit 1 मिलियन से कम है इसलिए firm की appointment हो सकती है orange bank limited में इसमें कोई प्रॉब्लम में में नेक्स एप्रिकॉर्ट एंड कमनी चार्डेट कॉम्टेंड है वे सीवड एन आफर फार अपार्टमेंट अडिटर ऑफ बनाना लिम्टेड मिस्टर पंपकिन हुई इस नोमिनी डिरेक्टर ऑफ दा गर्मेंट ऑन दी बोर्ट ऑफ डिरेक्टर ऑफ बनाना लिम्टेड होस्ट टूइंटी फ़एपर शेर जिन मौटर मैले लिम्टेड अब देखिए क्वेस्टन में दो कम्पनीज आ गए जहां पर दो कम्पनीज आ जाना मेरे लिए क्वेस्टन मुश्किल हो जाता है आपके लिए भी मुश्किल चलिए ठीक तो यहां पर अब हम क्या करते हैं स्ट्रक्चर बना लेते हैं यह हमार आडिटर और इसके बाद फिर यह जिस क्लाइंट की पॉइंट्वेंट होने जा रहे हैं जिस क्लाइंट में बनाना लिम्टेड बे लिमिटेड और दूसरी कम्पनी कौन सी है वाटर मैलन लिम्टेड डवल्यू भाई आप अपने अटेंशन अगर क्वेस्टन की पर दिखेंगे ना तो कुछ समझ में आएगा अगर आप इदर दर हसी मजाग करते रहेंगे तो फिर हसी मजाग कर लें मैं चला जाता हूं मैंने आपको पहले पी बताया है मुझे जिन्दगी और यह मैं सच बता रहा है मैं मिजा कर आपके सबसे ज्यादा जिस बंदे से ना उससे जो मेरा टाइम जाय करवाता है सबसे ज्यादा मुझे बाकी आपने देखा मैंने कभी माइन निकिए मताव आप जो भी हसी मजा करते हैं तो कोशिश करें अटेंटिव हो जाए ताकि कम वक्त में हमें कंसर्ट समझ आ जाए ब लिमिडेड डव्यू लिमिडेड अ और डेक्टर है वोडर मेंन लिमिंटेड में भी तो यहां पर सबसे हैं चीज़ कि मेरा यह ख्याल है क्यूंके कॉमों डेरेक्टर्शिप है एक परसल्ट वी लिमिडेड में और मेरा ख्याल यह सोसेटीट गम्नीद होगी सुसेटीड गम्नीद नहीं होई शापाइड शू सब्सक्राइब अगर यां पर यह नो मिले कि इसकों के साँ अगर कोफ सब्सक्राइब किसी कंपनी का नमीनी di rector है वो उसा कंपनी का कर सकता है यह लाइबा क्योंसरल पूशचा है क्या जो जिस कंपनी का नमीनी डॉर्ग तो याद रखें नमीनी डी डे ड्र सillon कंपनी की exception के सिस्क्वालिफिक केशन में जब उसने लखा है लिम्टेड और बी लिम्टेड क्या दोनों असूसियेटेड नहीं है दोनों में कोई रिलेशन्शिप नहीं अच्छा तो अब क्या कह रहा है वो आडिटर का क्या है स्पाउस पार्टनर आसो होड़ शेर्ज इन वाटर मैलले लिम्टेड तो यहां पर लिखेंगे स्पाउस यहां जो जाया है इधर कोई फरक नहीं पड़ेगा इधर आईटर की पाउटमेंट बी लिम्टेड में हो सकती है अच्छा फर्स कीजिए सारा क्वेस्टन यही होता लेकिन उसने यहां पे यह नोमिनी का विंक्लूड ना किया तो क्या उस चुर्त में पाइंटमेंट हो सक तो common डारेक्टर्शिप होने की वज़ा से उस सूरत में क्या लिखते है appointment हो सकती है provided at time of appointment disclose किया जाए और within 90 days से dispose किया जाए clear आगे चलते हैं ये part V में कोई problem जी मेरे भई नहीं Mr. Pumpkin उस client का director है Mr. Pumpkin client का director है उसका firm से कोई तालुक नहीं है firm से कोई वो तो मैंने वैसे दर्मियान में एक हटके question पूछ लिया था किया Mr. Pumpkin जो nominee director है वो audit कर सकता है कि नहीं उस company का जिसमें वो nominee director है तो वो नहीं कर सकता क्योंकि हमने पढ़ा है कि कोई भी officer employee या director उस company काड़िट करने के लिए लिस्क्वालिफाइड है तो समझाना यह चारा था कि nominee director associated company के लिए exception है लेकिन अगर कभी हमें पूछ ले वो कि क्या nominee director जिस company में director है उसका अच्वालिट कर सकता है तो सी मिस्टर जहीर ए लीगल प्रैक्टेशनार है रसीवड आफ़र फॉर पाइंटमेंट आइज एक्स्टरना युटर अटर फलीची प्राइब लिए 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 लुट्ट फाइव मिलियन ओफ विच फॉर्टी परसंट इस ओन बाए ब्लू ब्लैक लेंटिड लिस्टेट कम ने मिस्टर जहीर के अपाइंब्मेंट हो सकती है क्या नहीं क्यों चार्टेट अपर परसंट आइटर पाइंट वहीं नहीं सकता क्लियर अच्छा फर्स कीजिए फर्स कीजिए और सारे फैक्ट यहां पर मिस्टर जहीर की बज़हा अच्छब कोस्ट रेंड मेनजमेंट नर्ट तो क्या फिर मिस्टर जहीर पाइंट हो सकता है हमने वैलिएट करना है हमने वैलियेट करना है देखें कास्ट एंड मेंजमेंट काउंटेंट किन केसिज में आड़िट कर सकता है एक जिस जो प्राइबेट कमदी है जो पब्ली कमदी की सबसेडरी भी नहीं है और पेर डब करप्टर भी 30 मिलियन से कम यह तीनों क्निशन जाद है अचा चलिए पहल कर सकता है अगर मिस्टर जहीर क्या के लीगल प्रेक्टेशनर की बजाएं में लिखा होता कॉस्टर मेंजमेंट काउंटर तो हम क्या कहते हैं कर सकता है लेकिन वह क्डिशन लिखके क्यों कर सकता है क्योंके LPL एक प्राइबेट कमदी है आजसो नौट ए सबसेडियों पब्ली कमनी और आजसो पेड़ प्रेटल लेस दें 3 मिलियन उस्टरा की कमनी का ओड़ एट CMA कर सकता है आज के चलते हैं दी वर्लेंट अंपनी चांटर्स हैं रिचीवड एन ऑफर फार अपाइंट्मेंट एज एक्सटनल आइटर फ़सीं प्राइबेट लिम्ते डव्ल इन प्लेस अप्लेस अडिटर्स हुवर रिमूवड विफोर दा कंपलेशन ऑफ देर तर्व यह मैं एजूम डाट डव्ली प्लेटिटिट कंपनी क्या अपाइंट्मेंट हो सकती है हां जी अपाइंट वो आफर को एक्सेप्ट नहीं कर सकती जब तक के आई कैप को प्रफेशनल के लिए से लेटर ना सेंड कर दें और नार्मली आइकाप कितने दिनों में 15 डेज में लेटर इशू कर लेता है यह डी क्लियर हो गय मिस्टर सादिक है जीर संडी जाइंड यूर फर्म एज़ पार्टनर ही है सब्डों दा बोर्ड ओफ डिरेक्टर ओफ स्वाबरी लिमिटेड अंटिल तीस जून दो हजार नों एज गमिट नोमिन है इन दी अन्वल जनल मेंटिंग ऑफेसल हैल्डों निकत्तिस अगस्ट तो शेर होड़र प्रपोस्ट नेम ओफ यूर फर्म फॉर पारपाइंट्मेंट एज एक्स्टरनल आइटर फादी ये एंडिंग तीस जून दो हजार बारा अचा पहली चीज़ तो मेरा तो यह ख्याल है कि अपाइंट्मेंट ड्रेक्ट हो सकती है क्योंकि नोमिनी डिरेक यह ग्यां इस तोड़ी दर पहले बताया था नोमिनी डिरेक्टर आ८्पाइन की केक्सेप्चन है विस्कॉलिफिकेशन की नहीं जिस तरह अपाटी डिरेक्टर इसौलिफाइड है उसी तरह सक्राद्प दियुक्युलिफ अच्छा लेकिन डिपेंड करता था क्यां किया ह डिबेंड करता है कि at time of appointment तीन साल गुजर चुके हैं के नहीं अब मुझे बताइए time of appointment कौन सा है 30 जून 2009, 30 जून 2012 या 31 अगस 2011 ये की डेट है इसको उन्टरलाइन करना इसका मतलब है हमने 31 सगस 2011 को खड़े होके देखना है कि क्या पिछले तीन सालों में वो company का employee था company का director था ओफिसर था अब ये तीस अब देखे 31 अगस 2011 है तो हमने देखना है एक साल बैकवर्ड जाए 31 अगस 2010 31 अगस 2009 और 31 अगस 2008 से पहले पहले अगर वो company का एसल का employee या डिरेक्टर रहा है तो appointment हो सकती है क्योंकि वो तीन साल पहले लेकिन अगर 31 अगस 2008 के बाद वो company का डिरेक्टर रहा है अपवाइंड बैट नहीं हो सकती क्यों नहीं हो सकती वो विदिन थ्री एज इस मिशिश्क बताई तो बताईए इस एस में विदेटिन थ्री एर रा के नहीं रहा वो तीस जुन 2009 तक काम करता रहा है तीं दोजार नों तक इसका मतलब है पिछले तीन सालों में वो अगे चलते हैं 13 state whether or not the following circumstances under an item become disqualified to be pointed as a writer of the company under companies act बताना है कि इसमें disqualification rise होती है कि नहीं पहला auditor and one of the directors of the company are real brothers नहीं ब्रदर के director होने में कोई problem नहीं है problem spouse के director होने में इसमें कोई disqualification नहीं सेकेंड director has given interest fee loan to company कोई problem नहीं कंपनी अगर interest loan देना फिर मसला है अगर auditor loan दे लौक हम ताभी कोई problem नहीं थार्ट अफ्टर अफ्टर क्वाइट्मेंट हैस बिन लॉट्टी 10 परसेंट शेर्ट दा नहीं कि अच्छा इसमें वह 90 डेज वाला पॉइंट को लिखेंगे लिखेंगे क्योंकि वह एट टाइम ओफ उपाइंट्मेंट के वक्त 90 डेज दिए जातें आइडर को अपाइंट्मेंट के बाद अगर करता है उसके लिए 90 डेज नहीं है जिस दिन शेर रिक्वाइर किये उसी दिन वह डिस्क्वालिफाइड हो गया तो थर्ड में आइडर डिस्क्वालिफाइड हो गया फॉर्थ आइडर है गिवन किसी किसम का कुई इसक्वाइड नहीं होता लिगली एथिकली कोई शुराइड होता होगा जो हम बाद में स्टी कर लेंगे सैंटीन मिस्टर के दा पार्टनर फानाइड फर्म इन नार्मल कोस ऑफिस investment activities about shares of ABC limited of which is from was statutory auditor of which his firm was is line का मतलब क्या है कि जिसके ओस्ट्रेटर अडर थे क्या किया दूरिशेर भाइड होई फिर्वर टेशेर इस विदिन 30 days and immediately informed the company secretary about the whole transaction कुछ बिल्कुल कम्टी सेक्टी स्टेफ्स लेगा क्या स्टेफ्स लेगा इस लेगा डिस्क्वालिफिकेशन राइज हो गई है वह वो डिरेक्टर की मीटिंग करेगा विदिन 90 डेस विदिन 30 डेस रावाज और उस मीटिंग में डिरेक्टर निव अर्डिटर को पॉइंट करें अगर नहीं करेंगे तो कमेशन करें यहां पर यह जो कंपनी सेक्टरी ने यहां पर एक चीज़ दिन में रखेगा रिक्वार्मेंट में वो यह नहीं पूछता है क कंपनी सेक्टरी क्या स्टेप्स लेगा तो हम कंपनी सेक्टरी के पॉइंट ऑफ उसे इस केस को सॉल्फ करेंगे यह बात भी आए कि इसमें क्याटर डिस्कॉलिफाइड हो चुका है लेकिन क्वैसन यहां पर खतम नहीं कर देना बलकि उस से आगे बोर्ड मीटिंग को कॉ करना है उसके पाइडमेंट करने और फिर जब कभी पाइडमेंट होती है विदिन 14 डेस रिजिस्टर को कम्यूनिकेट करना होता है कमनी सेक्टी के यह सारे स्टेप्स हमारे स्विशन का हिसा बनेंगे है के लिए हाँ हाँ मेड़ अधी अगर वो शेयर्स बाइक करता है को और उसमें डिस्पोजल की कोई आप्शन या टाइम नहीं है जिस दिन फरीदे उसी दिन डिस्ट करना है कि बता रहा होता है कि कमनी जट के मताविक आपने आंसर करना है यहां के कोड फैल्टिक्स के मताविक आंसर करना है सबसे पहले पार्टनर्स ऑफ अबैनेंट कंपनी चार्डेट काउंटर्स है बातोराइज जहरा फू इस चार्डेट काउंटर्ट तो साइन डाड़िट पॉर्ट ऑफ तो फैल इम्टिड जहरा इसे मैनेजर इन दी और इन फैल इम्टिड फारें नंबर ओफ यर्स अब इस चार्डेट कोई ना कोई पार्टनर ही साइन करेगा नौरमली इंगेजमेंट पार्टनर साइन करता है लेकिन अगर फिर्स कीजिए इंगेजमेंट पार्टनर नहीं भी मुझोद उसकी जगह बें कोई दूसरा कर सकता है यहां पर जहरा जो है क्या वाड़िट पोर्ट साइन कर सकती है नहीं बलके आज के लेक्चर में हम एक इंसेंट करेंगे अगर पार्टनर के इलावा कोई और पोर्ट को साइन करें यानि साइन करते हुए लाग की रिक्वार्मेंट को एक नोर कर दिया जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें आगे चलते हैं बी की तरफ पार्ट बी क्या कहता है जी पार्ट भी कह रहा है तारीक लिमिटेड इन लिस्टेड कंपनी इस ड्यू टू होल्ड इट्स एन्वर जनल मीटिंग उन 15 स्टंबर 2017 डिसकस्टा राइट सेंड ड्यूटिस ऑफ एंडायों मीटइञ इन रिलेशन तूदरमेट गरें राइजमेंट उससे इंफर मेशन परवाइट करें वह कंपनी के इंफ़रमेशन ले सकता है सबक्री कंप्रेशन ले सकता है कि यह लिखेंगे क्योंने के लिकर ज פटिराएं वे जो मीटिंकर होरही है मीटिंग के हवाले से लिखे तो आपको याद होगा हमने जो इन्फरमेशन वाला और दूसरा था meeting वाला मिटिंग के क्या right है क्या adjusts meeting को उसका notice मिलेगा right to receive notice right to attend right to speak on audit related matters right to make representation in writing चाह राइट होगे duties क्या थी duties क्या थी meeting के वाले से क्या present होना duty है अगर listed company का case हो और representation हो लाजमी है उसकी। नरमली थो यह आईटर का राइट होता ना किस सुरत में डूटी بن जाता ता है। थो अगर किस सुरत में डूटी बन जाती ये। अगर लिस्टेट कंपनी हो और रिपनेशनी राइट इन दियो नेच्ट फरीड ए डिरेक्टर फामीर लिम्टेड गॉर्ड मैरे तो हिरा ए चार्टेट अकांटन हिरा एस ए सीनियर इंप्ली ऑफ सल्मान एंपने चार्टेट कंपने चार्टेट कंपर्स हुआर आलसो दा अडिटर फामीर लिम्टेड बताइए डिस्कॉलिफिकेशन होई के नहीं हुए जी डिस्कॉलिफिकेशन पार्टनर इस डिरेक्टर याद है आपको तो यहाँ पे मुझे यह बताइए कि जो हिरा है वो पार्टनर नहीं है इंप्लॉई है तो यह स्वेशन के ये बन रही है स्पाउस ओफ इमपलाई इज डिरेक्टर फॉने क्लाइन बंग याद याधन हम एकना हिरा की पोजिशन क्या है इंपलाई क्या है तो यह सुएशन इसपाउस agency मैं एस फाउस ओफ इमपलाई इस डिरेक्टर इन कम्पने तो स्पाउस ओफ एमफ प्रीवि यहां पे हिरा वाले केस में डिसक्वालेफिकेशन visto क्यों महला हिरा होता तो डिसक्वालीफिकेशन राइज हो जाती अगर हिरा सलमान एंड कंपनी में पार्ट्नर होति उस उसके दिसक्वालेफिकेशन राइज हो जाती nexty brass limited wants to point जाफर कंपनी share towards удоб सक्वार जामनी है वो पिछले कई सालों तक सर्फ करता रहा है मैनी येर्स का वर्ड यूज किया है तो कंफर्म नहीं है के तीन साल गुजर चुके हैं के नहीं गुजर यहां पर फिर क्वेस्टन को पढ़ें क्वेस्टन को पढ़ें और नोट कीजिए क्वेस्टन में वो यह तो बता रहा है के पास्ट में क्लाइट का डिरेक्टर रहा है यह तो बता रहा है नोमीनी डिर्क्टर भी डिस्क्वालिफएट तो है ना डिस्क्वालिफएट तो है लेकिन कतने साल होके यह नहीं बता रहा है कि कि अगर तीन साल से ज्यादा अर्सा हो गया है डिर्क्टर्शिप छोड़े फिर कोई प्रॉब्लम ने पांइंट्मेंट हो सकती है और अगर डिरेक्टर्शिप छोड़े तीन साल से कम अर्सा हुआ है तो फिर डिस्क्वालिफाइड है क्लियर चलिये 26 में सब के बीव नहीं आप शोर मचाते हैं इस वज़े से आएंदा जब मैं साथ वाली का हाइबिर्ड क्लास में जाया करूना आपने हमोश रहा आप चलिये मैं फिर जाता हूं अभी चेक करते हैं अभी आवाद शीक आ रही है ना इतनी है वाद चले चेक 2017 ब्रीफली डिस्क्राइब वैदर मुराद इस इलीजिबल तो बी पॉइंटी डैज अन अडिटर ऑफ दा कंपनी इन नीच ऑफ दा फॉल्विंग इंडिपेंडेंट सिच्वेशन बताना है के मुराद इलीजिबल है के नहीं है तीन सिच्वेशन उसने बताई हैं हमें प लिए अफर फार पार्इडमेंट अडिटर ऑफ स्टार लिमिटिड बोथ जी एल एंड एसल आर सबसेडरी जो फुलूटो लिमिटिड जी बताईए अब देखें यहां पर चुके कंपनी की तदाद ज्यादा हो गई तो जब कभी कंपनी की तदाद ज्यादा हो जाए हमने इसके इसकी मुराद पार्टनर है गैमा लिम्डिड में जी यह अडिटर किस कंपनी के लिए अपाइटमेंट होने जा रही है स्टार लिम्डिड एसल के लिए एसल के लिए और दूसरी कंपनी कौन सी है यह जी यह और बोथ जी यह और सब्सेड्रीज और यह दोनों सब्सेड्रीज हैं किसकी अच्छा अब जरा सूचिए अब वो लाइन जो आपने नहीं पढ़ी होगी सब्साइटर कहा भी अभी सखत कम्нить नहीं वी अपाइंट्मेंट होने जा रहे है एसल में और पार्टनर पार्टनर अच्छा question आज़े partner is director partner is director अच्छा, father is director अच्छा-GL में डिरेक्टर है partner तो यह from-GL के लिए डिस्क्वालिफायद है यह जब-GL के लिए डिस्क्वालिफाइड है subsidory और प्वाल्डिंग के लिए दिस्क्राइब है यह ओल्डिंग अधर सबसीड्री और तीसरा होल्डिंग चाहिए झार तो तीजेण पड़ा था उसने केस कर लिया जिसने पड़ा घ्रका कि आगे बढ़ गया उससे यह केस सौल्ड नहीं होगा उसने कहूगा यह तो सो सीट इड़ा उसे क्या कहा हो का यह तो सूसीयटिड है पर सूस्यटिड में तो भी नहीं है है हालांके वुल्डिंग सबसेडरी उसका कर भी ओल लिधा सब्सेडरी तो डिस्कॉलिफएड ऑपॉइंटमेंट नहीं हो सकती एकलिक रुवा नहीं समझाई 2nd मुराद is sole proprietor in मुराद and company Chartered Accountants He has received offer for appointment as a writer of Super Energy Limited A power generation company in Multan Power generation मुराद has not paid his electricity bill to SEL for the last two months क्यों हो सकती है 90 days नहीं कुछले लेकिन appointment के बाद उसे लड़ रहना पड़ेगा A.K. के दिन गिन के गुजारना पड़ेगा के 30 दिन से पहले पहले पैसे जमा करके बिल अदा कर दे Clear? बीम appointment 3rd अच्छा ये 3rd वाला केस मैंने किसी जगा पे आप से हलका सा इसका तज़करा भी किया था मुराद is a partner in B.10 company Chartered Accountants His firm has accepted Offer for appointment as a writer of Panama Limited Rita who is Marat sister is working as an internal attorney in B.L. ये तो इदर ही खतम होगा डिस्क वालिफिकेशन होते है Spouse of partner is director ये तो केस बन रहा है Sister of partner is employee ये तो sister की वज़ा से भी कोई problem नहीं और employee की वज़ा से भी ये लेकिन कहानिया भी खतम नहीं होए जी आप सो होन्स 20 पर संट शेर जिन पी एल कोई प्राब्लम है कोई प्राब्लम नहीं थे अब कैसे होई रिटा डिस्पोर्ज दा शेर टुम्राज वाइफ विदिन 30 डेज ऑपार्मेंट ऑफ बी सी सी बट टुंटिन उस रिमेन इंप्लाइब यहां रिटा जैसे आप भी अपने किये पे पानी प्राइब देते हैं उसे करते हैं एमएं हमाथ प्रॉप के बियान काणी कोई प्राब्लम ने थी आप जब उस में दिस्पोоль्च किया किसको डिस्पोज किया प्रोज dois शेर्स के डिस्वोज किया यह कह रहा हूं भाई क्लियर हो गया यह चलिए यह थे हमारे क्वेस्टन्स जो के वीडियो डिस्केशन में मुझूद नहीं थे हमने इनको कम्लेट कर लें भाई अभी कोई टाइम ने भाई अभी तो वह प्राइज बाकी है जिन स्टोर ने क्यूंज कोई गया है जल्दी जल्दी ठाइंगर्णी करना के शाबाइज नहीं पूरी ऑब आपक्या समय समय कोई क्या यह चल्देंगहिए इनके साइनमेंट पूरी है शाबाइज पूरी है जाब शाबाइज ढख जी आगे अगला रोजिसाण जली आप जल शाब आशाब है में तो समझा था पूरी लाससाइंड मैं गजा घर गाई है यह किसान मेंक यह को शावाज इनकी साइड में इनकी साइड में नहीं है एक वैसा नहीं गिया एक वैसा नहीं इन एक टैस्ट नहीं टैस्ट नहीं किया इनकी कम्लीड है इनकी में करें यह जावा सावाश यह भाई को दीजिए भाई एक अब ले लेंगे लिए ने इसने नमबर 18 भी था सब्सक्राइब ना किजिए देखें जब कम्लीड असाइल्मेंट कहा उसका मतब अब आपक मेड़ा सांग फैसा नमबर 18 नहीं था करेंगे कोई शरीफ आद में देखें मेरे भाई यह एक में धार को सब्सक्राइब था सब्सक्राइब आपके शोर मचाने से थोड़ी मैं करने होगा आपके पास आपके तस्वीर तस्वीर में इसमें क्वेस्ट नहीं था भाई जा ने ऐसे शोर ना मचा एक लास को डिस्राब ना करें वरना आइंदा कभी कोई प्राइस आप पहले भी एक दफाह जो मैं 100 अपर पास शुरू में आपने शाहिओ बूल गए हैं मैं दिया करता था लेकिं डिस कंटिन्यू कर दिया किस वज़ा से डिस अब मैंने एक्समेन करना था कंसेट लेकिन आपके शोर मचाने में वही चीज़ यह देखे एविडेंस है ना वह पिक्चर है उनके पास कुछा पता चल गया लेकिन आप शोर मचाते हैं तो फिर प्रॉब्लम होती है फिर मैं मैं खुछ होता हूं से तो कोशिश किया करें कैस असलमें मैं अब डेली बेस पर थोड़े थो ओँगा बैंकर थोड़ी होना है मैंने लेकिन चुक्छे असाइन्मेंट ज्यादा थी तो मैं देखना चाहरा था कितने स्वेंट ऐसे हैं जो कमिटेड हैं साइन्मेंट के साथ सब्जेट के साथ तो इसलिए नेक्स राइम रिकार्ड का राइम चलिए ठीक है फिर कल कल यह कंसर्ट कास्ट कामणिंग रिकार्ड वाला फिर कल के लेक्षर पर रख लेते हैं आज का लेक्षर ने आपर हम खतम करते हैं अल्लाहाफिस करते हैं अल्लाहाफिस